नमस्कार विद्यार्थियों, हमने आज हम इस आज का हमारा जो टॉपिक है वास्तविक संख्याएँ, सब टॉपिक है, इसी के अंदर अपरिमेय संख्याएँ, ये हमारा तीसरा लेक्चर है पहले चैप्टर का, जो आपकी दसवीं कक्षा के गणित का पहला चैप्टर है वास्तविक संख्याएँ, उसके ऊपर यह तीसरा लेक्चर है। टॉपिक रहेगा वास्तविक संख्याएँ ही है, सब टॉपिक अपरिमेय संख्याएँ, जो हमारा प्रश्नावली एक दशमलव तीन से संबंधित है। तो प्यारे बच्चों, हमने नौवीं कक्षा में अपरिमेय संख्याओं जैसे अंडर रूट दो, अंडर रूट तीन, पाँच, अंडर रूट पाँच आदि के बारे में सीखा था। आज हम यह सीखेंगे कि इन्हें अपरिमेय संख्याएँ क्यों कहते हैं। याद कीजिए, इन्हें अपरिमेय संख्याएँ इसलिए कहते हैं क्योंकि इन संख्याओं को p बटा q रूप में नहीं लिख सकते हैं, जहां p और q दो पूर्णांक हैं और q नहीं बराबर है ज़ीरो के। आज हम इस लेक्चर में जो है अपरिमेय संख्याएं जैसे अंडर रूट दो, अंडर रूट तीन आदि को अपरिमेय सिद्ध करने के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले, उससे पहले एक प्रमेय है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है। इसका प्रूफ इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम सिर्फ प्रमेय को समझेंगे। प्रमेय क्या कहती है कि मान लो यदि p एक कोई अभाज्य संख्या है और वो p जो है ए स्क्वायर किसी संख्या के वर्ग को विभाजित करती है, तो p a को भी विभाजित करेगा, जहां a आपका कोई भी धनात्मक पूर्णांक हो सकता है। अब इसी प्रमेय के ऊपर हम लोग जो हैं आगे जो हमारे जो हमारे पेपर में भी ये प्रश्न पूछा जाता है और किताब का एक उदाहरण भी है, किताब में प्रमेय के नाम से है कि सिद्ध कीजिए कि अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। तो इसके लिए आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे इस प्रश्न को हल कैसे करना है। सर्वप्रथम आपने क्या करना है, इन प्रश्नों को हम कॉन्ट्राडिक्टरी यानी विरोधाभास तरीके से सिद्ध करते हैं। विरोधाभास तरीके में क्या होता है कि जो दिया गया है हम उसका विपरीत मानते हैं। जैसे यहाँ हमने सिद्ध करना है कि अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, परंतु हम इसके ठीक विपरीत मानेंगे कि अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है। अतः हम यह लिख सकते हैं कि अंडर रूट दो जो है वो किसके बराबर है, ए बटा बी। जैसे आप जानते हैं कि परिमेय संख्या कोई भी है उसको पी बटा क्यू रूप में लिख सकते हैं, जहां ए और बी सह अभाज्य को प्राइम पूर्णांक हैं और b not equal to zero यानी बी नहीं बराबर है जीरो के। अब यदि ऐसा है तो अतः आर पार गुणा करें, वज्र गुणा करें, बी इधर गुणा हो जाएगा, बी रूट दो बराबर है ए के। अब दोनों पक्षों को यदि हम वर्ग कर देते हैं तो हमारे पास आता है दो बी का वर्ग बराबर है ए का वर्ग। अतः अब जैसा कि ऊपर वाले प्रमेय उसका प्रयोग होगा जो हमने ऊपर की थी, दो ए स्क्वायर को विभाजित करता है, और यदि दो ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो ऊपरी प्रमेय द्वारा हम ये कह सकते हैं कि दो ए को भी विभाजित करता है। अतः अब हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ए किसी दो सी के बराबर है। अब हम क्या लिख सकते हैं कि ए किसके बराबर है, दो सी के, जहाँ सी एक पूर्णांक है। अब ये जो ए का मान था, इसको जो हमारा वो समीकरण आया था एक, उसमें भरने पर, अब समीकरण एक क्या था, दो बी स्क्वायर बराबर है ए स्क्वायर। अब इसको ए स्क्वायर की जगह हमने दो सी स्क्वायर रख दीजिए दिया, देखिए जहाँ मेरी निशान है, अंगुली है। अब फिर इसका वर्ग इसको हल किया, दो बी स्क्वायर बराबर चार सी स्क्वायर आया। पुनः हल करेंगे, दो उसके चार सी स्क्वायर के नीचे आ जाएगा, दो से एक कट जाएगा, दो दूनी चार सी स्क्वायर आ जाएगा। जैसे ये दो एकम दो कट गया, तो हमारे पास आगे बच जाता है बी स्क्वायर बराबर है दो सी स्क्वायर। अब इसका अर्थ भी वैसे हुआ जैसे शुरू में था कि यदि बी स्क्वायर बी स्क्वायर किसके बराबर है, दो सी स्क्वायर। इसका अर्थ ये हुआ कि जो दो है वो बी को, बी स्क्वायर को विभाजित करता है, तो दो बी को भी विभाजित करेगा। यही अर्थ होना, अगर यानी बी स्क्वायर बराबर है दो सी स्क्वायर तो दो बी स्क्वायर को विभाजित करता है और दो बी को भी विभाजित करता है। अतः इसका मतलब ये हो गया ये जो दो है ये आपका ए को भी विभाजित करता है, बी को भी विभाजित करता है। इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी में जो दो है वो एक उभयनिष्ठ गुणनखंड है। परंतु यहाँ पर एक विरोधाभास उत्पन्न हो गया। कैसे? क्योंकि जैसा कि आपने शुरू में देखा था कि जब हमने इस प्रश्न को हल करना शुरू किया था, अगर मैं पीछे पेज को पीछे पेज चेंज करूं तो ये देखिए यहाँ पर हम लिख रहे हैं कि ए और बी क्या है, सह अभाज्य हैं। परंतु यहाँ पर यदि अब हम देखें, यहाँ पर हमारे पास ये प्राप्त हो रहा है कि ए और बी के मध्य में दो उभयनिष्ठ गुणनखंड है। तो ये जो विरोधाभास उत्पन्न क्यों हुआ, इसका कारण ये है कि हमने जो शुरू में त्रुटिपूर्ण कल्पना, गलत कल्पना की थी कि अंडर रूट दो एक क्या है, ये हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना थी कि हमने वहां क्या था कि अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है, उसके कारण ये हुआ। इसका मतलब हुआ अतः अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। इस तरह से आपने ये प्रश्न सिद्ध करने हैं। आपके उसमें एक उदाहरण है अंडर रूट तीन का और एक है अंडर रूट प्रश्न आपकी प्रश्नावली में अंडर रूट पाँच का। तो अंडर रूट तीन तो मैं आपको हल करके दे रहा हूँ आपकी सुविधा के लिए, और वो जो अंडर रूट पाँच है वो आपने जो है एक तरह से आपके लिए एक गृह कार्य है, वो आपने खुद करना है, इसी के आधार पर करना है। अंडर रूट तीन को देख लेते हैं हम लोग। यदि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या ये हमने सिद्ध करना है, ठीक है। मान लेते हैं हम इसके विपरीत, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इसको विरोधाभास तरीके से सिद्ध करेंगे। मान लो अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है, अतः अंडर रूट तीन को हम ए बटा बी रूप में लिख सकते हैं, जहां ए और बी परस्पर सह अभाज्य पूर्णांक हैं। क्या है? परस्पर सह अभाज्य पूर्णांक हैं।
और बी जो है नहीं बराबर है ज़ीरो के। अब इसको भी वैसे ही हल करते हैं तो बी रूट तीन बराबर ए के आ गया। और दोनों तरफ़ अगर हम वर्ग कर दें तो बी की तीन, बी स्क्वायर गुणा तीन बराबर ए स्क्वायर यानी तीन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। तो यहाँ पर भी वही आया हमारे पास कि तीन जो है ए स्क्वायर को विभाजित करता है। अगर तीन ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो प्रमेय ये कहती है कि तीन ए को भी विभाजित करेगा। अब तीन ए को भी विभाजित करता है तो इसका मतलब हुआ कि ए बराबर है, अब हम इसको ए को क्या लिख सकते हैं, तीन सी, ए बराबर है तीन सी लिख सकते हैं। और ए का मान जो हम लोग इस समीकरण में, ये जो आपका समीकरण एक है, इसमें भरेंगे। जब हम इस समीकरण में इस ए का मान भरेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन बी स्क्वायर बराबर है ए स्क्वायर। हल करेंगे वैसे जैसे पहले किया था, तीन बी स्क्वायर बराबर है नौ सी स्क्वायर, फिर ये कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तो बी स्क्वायर बराबर है तीन सी स्क्वायर। फिर वही स्थिति आ गई कि तीन जो है बी स्क्वायर को, यदि बी स्क्वायर को करता है तो तीन बी को भी विभाजित करता है। और अतः इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी में तीन उभयनिष्ठ गुणनखंड है। अब यहाँ पर फिर विरोधाभास उत्पन्न हो गया कि ए और बी जो हैं परस्पर सह अभाज्य हैं। अगर सह अभाज्य होते तो उनके बीच में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता। और यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना के कारण हुआ। क्या त्रुटिपूर्ण कल्पना क्या थी? कल्पना की अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है के कारण हुआ। अतः अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ ध्यान देंगे, यहाँ आएगा यह जो विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना के अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है के कारण हुआ। अंडर रूट तीन तीन एक क्या है, परिमेय संख्या के कारण हुआ। ये हमने त्रुटिपूर्ण वहाँ कल्पना की थी। क्या कल्पना की थी कि अंडर रूट तीन एक अपरिमेय एक परिमेय संख्या इसके कारण हुआ। अब आ जाते हैं उदाहरण, इसी के ऊपर आपके उदाहरण है, ये आपकी किताब में ही है। मान लो पाँच माइनस अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है, ये सिद्ध करना है हमने, मानना नहीं है, हमने सिद्ध करना है कि पाँच माइनस अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो इसको सिद्ध करने के लिए हम पहले क्या वही तरीका इस्तेमाल करते हैं। मान लो पाँच माइनस अंडर रूट तीन एक परिमेय संख्या है, तो पाँच माइनस अंडर रूट तीन बराबर ए बटा बी, ए और बी परस्पर सहभाज्य पूर्णांक हैं और बी नहीं बराबर है जीरो के। इसको हल करेंगे, रीअरेंज करेंगे, ए बटा बी इधर आ जाएगा, अंडर रूट तीन उधर चला जाएगा, फिर रीअरेंज करेंगे, अंडर रूट तीन बराबर है पाँच माइनस ए बटा बी, एलसीएम लेके जैसे ल सवा विधि द्वारा इसको हल करते हैं, पाँच बी माइनस ए बटा बी, क्योंकि ए और बी पूर्णांक है अतः पाँच माइनस ए बटा बी एक परिमेय संख्या है। और इसका मतलब हुआ कि ये परिमेय संख्या है इधर वाली राइट साइड पे जो आपकी दाएँ पक्ष पे परिमेय है तो बाएँ पक्ष पे भी क्या होगी, अंडर रूट तीन भी परिमेय है। परंतु अंडर रूट तीन जैसा कि हमने शुरू में अभी सिद्ध किया है कि ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, और यह विरोधाभास हमारी गलत कल्पना के कारण हुआ कि पाँच माइनस अंडर रूट तीन परिमेय है, इसके कारण ये विरोधाभास हुआ। आपने इसी तरह से लिखना है जैसा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि यह विरोधाभास हमारी गलत कल्पना की पाँच माइनस अंडर रूट तीन परिमेय है के कारण हुआ, अतः पाँच माइनस अंडर रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। अब आप बच्चे ध्यान देंगे, इस ये जो टॉपिक है इस टॉपिक से हमारी प्रश्नावली एक दशमलव तीन हल होती है। ध्यान रखेंगे, इसमें प्रश्न है, एक प्रश्न है आपने कि अंडर रूट पाँच को अपरिमेय सिद्ध करना है, इसको वैसे ही करना है जैसे हमने अभी अंडर रूट दो और अंडर रूट तीन को सिद्ध किया। दूसरा प्रश्न जो है वो है आपने सिद्ध करना है कि तीन जमा दो रूट पाँच अपरिमेय है, इसको वैसे सिद्ध करना है जैसे कि हमने उदाहरण तीन किया। ध्यान देंगे, बराबर है ए बटा बी, फिर इसको हल करेंगे। इन प्रश्नों में वैसे थोड़े से मुश्किल लगते हैं, लेकिन आसानी ये है कि इसमें हल करने वाला पार्ट जो है वो बिल्कुल छोटा सा है, बाकी वही लाइनों को बार-बार लिखना है। इसी प्रकार से इस प्रश्नावली में तीसरा प्रश्न है, उसके तीन भाग हैं। एक है एक बटा अंडर रूट दो, इसका पहले आपने परिमेयकरण कर लेना है, फिर इसको सिद्ध कर लेना है, या डायरेक्ट भी कर लेंगे तो भी हो जाएगा। फिर दूसरा है आपका सात अंडर रूट पाँच, और तीसरा भाग जो है इसी में छः जमा अंडर रूट दो। कुल मिला के यानी इसमें पांच सवाल हैं, ये आपने हल करने हैं, बिल्कुल आसान सवाल हैं और इनको आपने हल कर लेना है। यदि आपको कोई दिक्कत आती है तो जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया है, मेरा व्हाट्सएप नंबर है चौरानवे एक सौ बयासी सैंतालीस छः सौ सत्तर, इस पर मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको हल करके दे दूंगा अगर आपको कोई दिक्कत आती है। या मेरी मेल आईडी जो है M A N O J Jejvi at the rate Gmail dot com पर मुझे मेल की कर दीजिए, मैं आपके प्रश्नों को हल कर दूंगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।